नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं एनटीपीसी में अभी तक 31 जो लास्ट डेट थी जब तक कितने फॉर्म भरा जा चुके हैं और एक सीट पर कितने कैंडिडेट्स फाइट्स करेंगे। तो दोस्तों मैं आप सभी को पहले बता दूं कि अभी तक अप्रॉक्सीमेटली जो टोटल हो चुका है वो है 1.37 करोड़ फॉर्म भरा जा चुके हैं दोस्तों। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। और दोस्तों मैं आप सभी को बता दूँ कि ये जो डाटा है ये साइबर जिन्होंने फॉर्म भरे हैं वहाँ से कलेक्ट किया गया है और आप खुद भी एक वैलिड आईडी और एक फ़ोन नंबर अगर आपके पास हो तो कैंडिडेट्स जो रजिस्ट्रेशन होता है वो कर सकते हैं। स्टार्टिंग के तीन जो डिजिट रहते हैं उनको छोड़ दीजिए और पीछे के जो फोर डिजिट रहते हैं, फाइव डिजिट रहते हैं, वो आपका कैंडिडेट्स की संख्या बताता है कि अभी तक कितने फॉर्म भरा जा चुके हैं। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले अपन बात करते हैं इलाहाबाद की। इलाहाबाद में अभी तक दोस्तों पूरा इकतीस तारीख तक, एक तारीख से लेकर इकतीस तारीख तक उन्नीस लाख पचास हज़ार बयालीस जो रजिस्ट्रेशन हुए हैं। इसमें वैकेंसी की जो संख्या थी वो थी चार हज़ार उनचालीस। जो कंपटीशन होगा दोस्तों इसमें चार सौ पिचहत्तर बच्चों के बीच में हर एक पोस्ट के लिए होगा। दोस्तों दूसरे नंबर पे बात करते हैं मुंबई की। मुंबई में जो टोटल फॉर्म भरा है वो है बारह लाख चौहत्तर हज़ार चार सौ अड़तालीस। इसमें जो वैकेंसी निकली थी दोस्तों वो थी तीन हज़ार छः सौ पैंसठ। इसमें जो कंपटीशन होगा वो होगा तीन सौ सैंतालीस बच्चों के बीच में। और थर्ड नंबर पे आता है सिकंदराबाद। सिकंदराबाद में दोस्तों अभी तक टोटल फॉर्म जो लास्ट डेट थर्टी फर्स्ट तक भरा है वो है बारह लाख अड़तीस हज़ार तीन सौ चौपन। इसमें जो वैकेंसी की संख्या थी वो थी तीन हज़ार दो सौ चौंतीस और जो कंपटीशन होगा वो होगा तीन सौ बयालीस बच्चों के बीच में। दोस्तों फोर्थ नंबर पे बात करते हैं अपन कोलकाता की। कोलकाता में जो फॉर्म भरा है वो है आठ लाख पिचासी हज़ार नौ सौ तिरासी। वैकेंसी की संख्या थी इसमें दो हज़ार नौ सौ उनपचास। जो कंपटीशन होगा वो तीन सौ। और फिफ्थ नंबर पे अपन बात करते हैं चंडीगढ़। चंडीगढ़ में दोस्तों जो टोटल फॉर्म भराए हैं वो है बारह लाख तिहत्तर हज़ार पाँच सौ सैंतालीस, पाँच सौ सत्तावन सॉरी। जो वैकेंसी थी इसमें वैकेंसी थी दो हज़ार चार सौ तिरासी। जो कंपटीशन होगा वो होगा पाँच सौ बारह बच्चों के बीच में। दोस्तों सिक्स नंबर पे बात करते हैं अपन चेन्नई की। चेन्नई में अभी तक जो टोटल फॉर्म भरा जा चुके हैं इकतीस तक पूरा जो क्लोज हो चुका है, तो इसमें जो फॉर्म भराए थे वो दस लाख चौंतीस हज़ार दो सौ उनतीस। वैकेंसी निकली थी दो हज़ार छः सौ चौरानवे। हर एक बच्चे को three eighty four other candidate से फाइट करना पड़ेगा सिलेक्शन पाने के लिए। सेवन नंबर पे बात करते हैं बेंगलोर की। बेंगलोर में दोस्तों अभी तक नौ लाख इकतीस हज़ार दो सौ तिरानवे फॉर्म भरा जा चुके हैं थर्टी फर्स्ट तक। अब क्लोज हो चुका है, अब कोई से फॉर्म नहीं भराएंगे। इसमें जो वैकेंसी की संख्या थी वो थी दो हज़ार चार सौ सत्तर और जो कंपटीशन होगा वो होगा तीन सौ सतहत्तर बच्चों के बीच में।
एट नंबर पे बात करते हैं अजमेर की। दोस्तों मैंने भी अजमेर से एक फॉर्म भरा है। अजमेर में अभी तक दोस्तों नौ लाख बाईस हज़ार तीन सौ सत्तर फॉर्म भरा जा चुके हैं। अब फॉर्म क्लोज हो चुके हैं। वैकेंसी थी एक हज़ार तीन सौ तिहत्तर और जो कंपटीशन होगा वो पाँच सौ बीस बच्चों के बीच में होगा। एट दोस्तों नाइन नंबर पे, सॉरी नाइन नंबर पे बात करते हैं अपन रांची की। रांची में अभी तक जो टोटल फॉर्म भरा जा चुके हैं वो है पाँच लाख बारह हज़ार नौ सौ चौहत्तर। वैकेंसी थी एक हज़ार तीन सौ छियासी, जो कंपटीशन वो होगा तीन सौ सत्तर बच्चों के बीच में। टेंथ नंबर पे बात करते हैं अपन अहमदाबाद की। अहमदाबाद में अभी तक जो फॉर्म भरा है वो है पाँच लाख इकसठ हज़ार पाँच सौ छियालीस। जो वैकेंसी निकली थी वो थी एक हज़ार चौबीस और जो कंपटीशन होगा बच्चों के बीच में वो होगा पाँच सौ अड़तालीस बच्चों के बीच में। आ, दोस्तों इलेवन नंबर पे बात करते हैं अपन बिलासपुर की। बिलासपुर में अभी तक जो फॉर्म भरा है थर्टी फर्स्ट तक वो है चार लाख सत्रह हज़ार सात सौ सड़सठ। जो वैकेंसी निकली थी वो है एक हज़ार दो सौ सात और जो कंपटीशन होगा वो तीन सौ छियालीस बच्चों के बीच में। ट्वेल्व नंबर पे बात करते हैं पटना की। पटना में जो टोटल फॉर्म भराए थे वो है तीन लाख तिरानवे हज़ार नौ सौ अट्ठाईस। जो इसमें वैकेंसी निकली थी वो है एक हज़ार उनचालीस। जो कंपटीशन होगा वो तीन सौ उनासी बच्चों के बीच में। दोस्तों जम्मू की बात करते हैं थर्टी नंबर पे। जम्मू में दोस्तों अभी जो टोटल फॉर्म भरा है वो है दो लाख तीन हज़ार पाँच सौ अट्ठावन। वैकेंसी थी एट नाइन एट और जो कंपटीशन होगा वो दो सौ छब्बीस बच्चों के बीच में होगा। और दोस्तों फोर्टीन नंबर पे बात करते हैं अपन तिरुवनंतपुरम। तिरुवनंतपुरम में दोस्तों अभी तक जो टोटल फॉर्म भरा जा चुके हैं वो है तीन लाख नौ हज़ार नौ सौ दो सौ उनतीस। जो वैकेंसी निकली थी वो एट नाइन सेवन। जो कंपटीशन होगा वो तीन सौ नौ बच्चों के बीच में होगा। और फोर्टी फिफ्टीन नंबर पे बात करते हैं अपन गुवाहाटी की। गुवाहाटी में दो लाख अड़तालीस हज़ार तीन सौ छप्पन फॉर्म भरा जा चुके हैं। जो वैकेंसी है वो है आठ सौ इक्यावन। जो कंपटीशन होगा वो दो सौ इक्यानवे बच्चों के बीच में होगा। और सिक्स नंबर पे बात करते हैं अपन गोरखपुर। गोरखपुर में टोटल फॉर्म भरा जा चुके हैं चार लाख सोलह हज़ार छः सौ इकहत्तर। वैकेंसी निकली थी एक हज़ार दो सौ अंठानवे। जो कॉम्पिटिशन होगा वो तीन सौ दोस्तों दोस्तों सेवेंटी नंबर पे बात करते हैं अपन भोपाल की। भोपाल में अभी तक पाँच लाख चौरानवे हज़ार दो सौ सड़सठ फॉर्म भरा जा चुके हैं। इसमें वैकेंसी नौ लाख सत्तानवे सॉरी नौ सौ सत्तानवे सॉरी नौ सौ सत्तानवे वैकेंसी निकली थी और हर एक बच्चों को चार सौ सतहत्तर चार सौ सतहत्तर बच्चों के साथ कंपटीशन करना पड़ेगा। दोस्तों भोपाल की एक बात बता दूं मैं कि भोपाल में न ही कट ऑफ ज़्यादा हाई जाता है न ही लो, बट ये मिडिल में रहता है और बहुत ही टफ कंपटीशन मिलता है क्योंकि एमपी का ही सेंटर होता है और अधिकतर लोग एमपी में यहीं से फॉर्म भरते हैं। और एटीन नंबर पे बात करते हैं भुवनेश्वर की। भुवनेश्वर में अभी तक जो टोटल फॉर्म भरा है वो है दो लाख सैंतीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस और जो वैकेंसी थी वो थी चार सौ अंठानवे। जो कंपटीशन होगा वो चार सौ सतहत्तर बच्चों के बीच में होगा। नाइनटीन नंबर पे बात करते हैं मालदा की। मालदा में जो टोटल फॉर्म भरा है वो है दो लाख सड़सठ हज़ार आठ सौ चौंसठ और जो वैकेंसी निकली थी वो थी एक हज़ार तिरालीस। जो कंपटीशन होगा वो दो सौ छप्पन बच्चों के बीच में होगा। ट्वेंटी नंबर पे बात करते हैं अपन सिलीगुड़ी। सिलीगुड़ी में जो फॉर्म भरा है टोटल वो है चौरासी हज़ार नौ सौ अट्ठाईस, सबसे कम फॉर्म। और वैकेंसी जो निकली चार सौ तिरालीस और जो कंपटीशन होगा वो वन नाइन्टी वन बच्चों के बीच में होगा। और ट्वेंटी वन नंबर पे बात करते हैं अपन मुजफ्फरपुर। मुजफ्फरपुर में दोस्तों अभी तक जो टोटल फॉर्म भरा है पूरे क्लोज हो चुके हैं वो है पिचासी हज़ार तीन सौ उनतीस और जो वैकेंसी है वो है तीन सौ उनतीस निकले, कंपटीशन होगा दो सौ साठ बच्चों के बीच में। दोस्तों ये सभी जितने भी आरआरबी जोन और इनमें स्टेशंस आते हैं दोस्तों मेन मेन ये ट्वेंटी वन मैंने आपको सब बताए हैं दोस्तों। तो ये अप्रॉक्सीमेटली आप टोटल करोगे तो वन पॉइंट थ्री करोड़ के अप्रॉक्सीमेटली ऊपर है दोस्तों। दोस्तों ये तो कैंडिडेट्स ने फॉर्म भरे हैं, पर जो अपन नेक्स्ट वीडियो बनाने वाले दोस्तों वो इंपॉर्टेंट इसी पे होने वाला है कि किसके फॉर्म एक्सेप्ट होंगे और किनके फॉर्म रिजेक्ट किनके फॉर्म रिजेक्ट होंगे। तो दोस्तों मैं आप सभी से मेरी ये गुजारिश है कि दोस्तों आप नेक्स्ट जो वीडियो आने वाला है उसे ज़रूर देखें। उसमें अगर कुछ गलती करी होगी आपने तो मैं बताऊंगा कि उसका करेक्शन कैसे हो सकता है, उसमें आपको फ़ीस लगेगी या नहीं लगेगी, या आपका जो आगे फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा या पास हो जाएगा, या आप जो C B T one C B T two होगा उसमें क्या आएगा और आप किसकी तरह उसकी प्रिपरेशन करें, अपन नेक्स्ट वीडियो में वही बात करने वाले हैं। थैंक यू सो मच दोस्तों, होप आप सभी को वीडियो अच्छा लगा। अगर दोस्तों कुछ आपके डाउट है, कुछ क्यूरीज है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में।